तो अब भी हम जा रहे हैं उद्रगिरी जो उडिशा में पड़ता है और यहां पर चड़ा यह करीबन थोड़ी सी है दो मिनट की ओपर काफी अच्छा व्यूज आ रहा है यांस तो हिल्स पर चड़के देखते हैं हम भी तो यहां पर यह देखो गुफाएं दिख रही है हम लोग अब इस तरह की जो सीडियां होती है यहां सब तो चड़ने मज़े ही कुछ हो रहे हैं अब जो ट्रेकिंग अब गुफा कि लाइन के लिए साइद एक गुफा होगा कि इतने वाले में कि अधा कहां खुझतू रहा है अधा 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 सामधी को ने आप कि मुफा तो मैं तो टोप प्रोटी मजा रहा है सामने ये खंडगिरी का टेमपर और ये जिस हिल प्रैम ये उद्हागिरी इस टाइप के लिए तो विसे हमें जैपुर में काफी सारे देखने को मिल जाते हैं अब अपने अलग अलग जगे अपने आप में फेमस है तो फिलाल में काफी हाइट पर आगया हूं जो कि उद्धेगरी की टॉप हाइट है मैं इस हाइट पर खड़ा हूं तो यहां तो आते आते में थग्या हूं बहुत अच्छा फील हो रहा है एक सामने टैंपल भी है वो इससे भी ज्यादा हाइट पर तो वहां जाना पता नहीं पॉशिवर है या नहीं है भी पर टाइम जी इतना होगा तो देखते हैं आगे अगर के लिए जो भी जबहुत च्छोटा लंगूर कर दो है अजुट में है क्या जुटा नहीं है क्या जुक्ति गड़ बाव औो घा है भापन कोत्म पोट का मंदिर इस हैं अबहान कोत्म पोटका मंदिर जमीन से 140 विट के उचाई पे यहां से दीग कि पूरो पूरो सहर दिख रहा है यहां से बहुत ही संदर ने जा रहा साम में एक नदी भी दिखाई दे रही है पानी तो बहुत कम है पूरो पूरो जताय है वहां से 40 यह ट्रो है। उल सक्तर सक्कीफ ग्षएदी रभी है यहीं in वहां से 4 यह यहां देखने रही कि छेदार के जासकी राय तो सामने से से मंदर देख रहे हैं अंदर चलते हैं प्रचलते हैं वा गपना टू है कि अधिन डिली शित शुई है आपसा घार ही अधर शुई देख लोगन जया शुई सबस्क्राइब रुट ब्रणों," बडायोत।, ट्यानानीचों?"